Class 4 मैं आपकी Smriti Mam आज आपको चैप्टर 7 Tenali Raman पढ़ाने जा रही हूँ। बुद्धिमानी के बल पर बहुत बड़ी बड़ी समस्याओं का हल ढूंढा जा सकता है। प्रस्तुत पाठ में Tenali Raman की बुद्धिमत्ता से संबंधित एक कहानी है, आइए पढ़िए। यानी बुद्धिमानी के बल, अपनी बुद्धि के बल से हम बहुत सी बड़ी बड़ी समस्याओं का हल ढूंढ सकते हैं या ढूंढा जा सकता है। इस कहानी में उसी बुद्धिमत्ता से संबंधित एक कहानी है जो कि Tenali Raman पर आधारित है। आइए इस कहानी के बारे में जानते हैं। ग्रीष्म ऋतु का समय था, भयंकर गर्मी पड़ रही थी। विजयनगर के नदी, नाले और तालाब सभी सूख गए थे। Tenali Raman के घर के पिछवाड़े एक बगीचा था, वह भी सूख गया था। बगीचे के कुएं का पानी भी काफी नीचे चला गया था। वे चिंतित थे कि किस प्रकार अपने बगीचे की सिंचाई करें। यानी गर्मी का समय था। अक्सर गर्मी का समय होता है तो पानियों की कमी हो जाती है, सूखा पड़ने लगता है। तो वहाँ भयंकर गर्मी पड़ रही थी। विजयनगर के जितने भी नदी, नाले, तालाब थे सभी सूख गए थे। जो Tenali Raman थे उनके घर के पिछवाड़े एक बगीचा था, वह भी सूख गया था और बगीचे के जो कुएं का पानी था वो भी काफी नीचे चला गया था। तो अब उनको इस बात की चिंता हो रही थी कि वो अपने बगीचे की सिंचाई किस प्रकार करें। एक दिन रात के समय Tenali Raman राजा कृष्णदेव राय के दरबार से घर वापस लौट रहे थे कि उन्हें अपने बगीचे में कुछ लोगों की फुसफुसाहट सुनाई पड़ी। Tenali Raman समझ गए कि चोर आए हैं। तो एक दिन रात के समय क्या होता है, Tenali Raman जो कि राजा कृष्णदेव राय, राय के यहाँ रहते थे महल में, के दरबार से घर वापस लौट रहे थे कि उन्हें अपने बगीचे में कुछ लोगों की फुसफुसाहट सुनाई पड़ी। वो तुरंत समझ गए कि ये चोर आए हुए हैं। Tenali Raman बिना कुछ बोले अपने घर के अंदर चले गए और अपनी पत्नी से जोर जोर से कहने लगे, अजी सुनती हो, आज सॉरी आज दरबार में चर्चा हो रही थी कि आजकल बहुत चोरियां हो रही हैं, तुमने अपने जेवर संभाल कर रखे हैं ना। यह सुनते ही चोरों के कान खड़े हो गए। वे छिपते छिपाते Tenali Raman के घर के पिछवाड़े वाली खिड़की के नीचे आकर छिप गए और ध्यान से उनकी बातें सुनने लगे। यानी जब चोरों की फुसफुसाहट भरी बातें सुने तो तेनालीराम बिना कुछ बोले घर के अंदर चले आए और अपनी पत्नी से जोर जोर से चिल्ला के कहने लगे, अजी सुनती हो, आज दरबार में यह चर्चा हो रही थी कि आजकल चोरियां बहुत ज्यादा हो रही हैं, तो तुमने अपने जेवर संभाल के रखे हैं ना। यह सुनते ही चोरों के कान, जो कान थे, खड़े हो गए, यानी चौकन्ना हो गए वो। वे छिपते छिपाते तेनालीराम के घर के पीछे वाली खिड़की के नीचे आकर छिप गए और उनकी बातें ध्यान से सुनने लगे। Tenali Raman पत्नी से कह रहे थे कि हमें अपने घर का कीमती सामान कहीं ऐसी जगह छिपा देना चाहिए जहां चोर आए तो भी ढूंढ ना पाए। पत्नी ने कहा, लेकिन ऐसी कौन सी जगह है? Tenali Raman ने अपनी पत्नी से क्या कहा? कहा कि हमें अपनी कीमती सामान को कहीं ऐसी जगह छिपा देना चाहिए जहाँ चोर आए लेकिन उसे ढूंढ ना पाए। पत्नी ने कहा, लेकिन ऐसी जगह है कौन सी, ये तो बताइए। तो Tenali Raman ने अपने सॉरी, हमारे पास लोहे का बड़ा सा संदूक है ना, उसी में सारे जेवर रख देंगे, फिर उसे अपने बगीचे के कुएं में डाल देंगे। अगर चोर आएंगे भी तो उसे ढूंढ नहीं पाएंगे। तो Tenali Raman ने कहा कि हमारे पास एक लोहे का बड़ा सा संदूक है, हम उसमें सारे जेवर रख देते हैं और उसे अपने बगीचे के कुएं में डाल देते हैं, जिससे चोर अगर आए भी तो उसे ढूंढ ही ना। यह सुनकर चोरों का सरदार बहुत खुश हो गया और अपने साथियों से फुसफुसाकर बोला, सुना था कि Tenali Raman बहुत बुद्धिमान है, लेकिन हमें तो कुछ खास बुद्धि नजर नहीं आ रही है। इसको तो इतना भी मालूम नहीं है कि दीवारों के भी कान होते हैं। यानी वो चिल्ला चिल्ला के कह रहे थे ना, शोर मचा के, ऐसी बातें तो बहुत स्लो तरीके से की जाती हैं। तो इस यह सुनते ही चोरों का जो सरदार था वो बहुत खुश होता है और अपने साथियों से कहता है कि सुना था कि Tenali Raman जो थे वो बहुत बुद्धिमान है, लेकिन हमें तो ये कुछ खास बुद्धि वाले नजर नहीं आते हैं, इनको यह भी पता नहीं कि दीवारों के भी तो कान होते हैं। तभी Tenali Raman ने अपनी पत्नी से धीरे से कहा कि बाहर कुछ चोर खड़े हैं, जल्दी से कुछ भारी सामान संदूक में भरो। थोड़ी देर बाद Tenali Raman और उन, उसकी पत्नी एक बड़ा सा लोहे का संदूक जोर लगाकर घसीटते हुए कुएं के पास लाए। बहुत मुश्किल से उसे उठाकर कुएं में ढकेल दिया। छपाक जोर से आवाज हुई। वे दोनों मुस्कुराते हुए घर के अंदर चले गए। तभी तेनालीराम जो थे उन्होंने अपनी पत्नी से धीरे से कहा कि बाहर कुछ चोर खड़े हैं, जल्दी से कुछ भारी सामान इस संदूक में भर दो। थोड़ी देर बाद क्या करते हैं कि उसमें कुछ सामान भारी सामान भारी के तेनाली उनकी पत्नी उस लोहे के बस बॉक्स को, संदूक को घसीटते हुए कुएं के पास ले जाते हैं और बड़ी मुश्किल से उठाकर उसको उसमें ढकेल देते हैं और वे दोनों मुस्कुराते हुए घर के अंदर चले गए। Tenali Raman की सॉरी Tenali Raman और उनकी पत्नी के घर के अंदर चले जाने पर चोरों का सरदार अपने साथियों के साथ कुएं के पास आया। कुएं के पास बाल्टियां और रस्सी पड़ी हुई थी। कुएं में उतरने के लिए वे उसमें बचा थोड़ा पानी निकालने लगे ताकि संदूक निकाल पाएं। पानी बहकर क्यारियों की ओर जाने लगा। इस प्रकार बगीचे की सिंचाई होती रही। धीरे धीरे रात बीत गई। सुबह होने लगी तो चोर रस्सी के सहारे कुएं में उतरे और उन्होंने बहुत मुश्किल से संदूक को बाहर निकाला। एक चोर ने पत्थर से संदूक का ताला तोड़ा, परंतु यह क्या, अंदर तो चक्की के दो पार्ट रखे थे। दोनों का चोरों का सरदार सब कुछ समझ गया और बोला, Tenali Raman सचमुच चतुर है, उसने हमें उल्लू बनाया है, तुरंत भाग लो नहीं तो पकड़े जाएंगे। चोर तुरंत भाग खड़े हुए। Tenali Raman अपनी खिड़की से उन भागते चोरों को देख रहे थे। सच कहा गया है, मुसीबत के समय बुद्धि से काम लेना चाहिए।
तो क्या हुआ, तेनालीराम ने जब चोरों को देखा या उनकी आवाजें सुनी तो वो डरे नहीं, उन्होंने अपनी बुद्धि का सहारा लिया और अपना भी काम करवा लिया, यानी बगीचे जो सूख रहे थे उसकी सिंचाई भी इसी माध्यम से करा ली। उन्होंने उस भारी भरकम संदूक को उसमें फेंका। अब चो सॉरी चोरों के सरदार को यह लगा कि इसमें तो ढेर सारे जेवर हैं और कुएं में उतरने के लिए पानी तो कम करना पड़ेगा, तो इसलिए वो लोग रस्सी और बाल्टी लेके सारे पानियों को बाहर निकालने लगे। जब बाहर निकाल के गिरा रहे थे तो वो सारी क्यारियों में जा रहा था, इससे क्यारियों की सिंचाई भी हो जाती है। और जब वो संदूक बाहर निकालते हैं उसका ताला तोड़ते हैं तो उसमें कुछ भी नहीं रहता और वो तुरंत समझ जाते हैं कि Tenali Raman तो सच में चतुर थे और उन्हें उल्लू बना रहे थे, वो कहीं पकड़े ना जाए इसलिए वो वहां से तुरंत।